बिहार के उप मुख्यमंत्री और आरजेडी नेता तेजस्वी यादव के मंदिर वर्सेस स्कूल वाले बयान पर बवाल होने के बाद उनकी पार्टी के बाकी नेता भी तेजस्वी यादव के नक्शे कदम पर चलते नजर आ रहे हैं। तेजस्वी के बाद अब बिहार के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर ने मंदिर को लेकर विवादित बयान दिया है। उन्होंने मंदिर को लूटने लुटाने की जगह बताया और कहा कि पढ़ लिख कर बड़ा अधिकारी बनना है या होशियार बनना है तो स्कूल जाना होगा, मंदिर जाने से काम नहीं चलेगा।
स्पष्ट है ना कि आपको चोट लगेगी तो आप कहाँ जाओगे, मंदिर या अस्पताल। आपको पढ़ाई करनी होगी, कलेक्टर एसपी बनना होगा, कप्तान बनना होगा, एमएलए एमपी विधायक बनना होगा, होशियारी लानी होगी। आप मंदिर जाओगे कि स्कूल जाओगे?
बिहार सरकार के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर की मंदिर के खिलाफ की गई इस बयानबाजी के बाद सियासी बवाल मच गया है। दरअसल चंद्रशेखर ने अपने बयान में आगे कहा कि आज हिंदूवाद से सावधान रहने की जरूरत है। जो मंदिर के लिए जगह निर्धारित की गई है वो जाहिर तौर पर शोषण की जगह बनाई गई है और ये कुछ लोगों के लिए महज अपनी जेबें भरने का जरिया है। आरजेडी विधायक ने तेजस्वी यादव के बयान को दोहराते हुए सवालिया अंदाज में कहा कि अगर आपको चोट लगेगी तो आप मंदिर जाओगे या अस्पताल, ठीक उसी तरह अगर आपको ज्ञान चाहिए तो भी मंदिर जाने से काम नहीं चलेगा, उसके लिए स्कूल कॉलेज जाना होगा। चंद्रशेखर ने आरजेडी विधायक फतेह बहादुर सिंह के उस बयान का भी समर्थन किया जिसमें उन्होंने कहा था कि मंदिर गुलामी का रास्ता है।
यह स्पष्ट बात है, फतेह बहादुर सिंह जी ने वही बात कही जो माता सावित्रीबाई फुले ने कही है, उसमें गलत किया। उन्हें माता सावित्रीबाई फुले को कोट किया, शिक्षा की अनिवार्यता है कि नहीं? और फिर कहाँ जाएंगे लोग? लूटने के लिए, लुटाने के लिए, लूटने के लिए लोग बैठा हुआ है, लुटाने के लिए। तो जहां छद्म हिंदूवाद है, छद्म राष्ट्रवाद है, उससे भी सतर्क रहना चाहिए। ये हम लोग जानते हैं, कस्तूरी कुंडली वसे मृग ढूंढे बनमाही, एते घटी घटी राम है दुनिया देखे नहीं। जब हम में तुम में खरे खम में हर जगह राम जी व्याप्त हैं, तो कहाँ जाओगे भाई ढूंढने के लिए उसको? तो वो जो स्थलें निर्धारित की गई है निश्चित तौर पर वो शोषण का स्थल बनाया है और चंद समाज के ऐसे षड्यंत्रकारियों के जेबी भरने का जो जगह है। तो जब हर जगह ईश्वर प्रभु परमात्मा खुदा है तो भाई ढूंढने कहाँ जाएंगे हम?
आपको बता दें कि शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर दरअसल एमएलए फतेह बहादुर सिंह के एक समारोह में शामिल होने पहुंचे थे। इसी दौरान उन्होंने ये विवादित बयान दिया है। इस कार्यक्रम में बिहार सरकार के कुछ दूसरे मंत्री भी मौजूद थे। खास बात यह है कि आरजेडी नेताओं की तरफ से ये बयान ऐसे वक्त में आ रहे हैं जब देश में दशकों के टकराव के बाद बने अयोध्या राम मंदिर का उद्घाटन होने जा रहा है। आपको बता दें कि आरजेडी हमेशा से ही राम मंदिर के मुद्दे पर मुखर रही है। आपको याद दिला दें कि 23 अक्टूबर 1990 को बिहार के समस्तीपुर में बीजेपी नेता लाल कृष्ण आडवाणी को गिरफ्तार कर रथ यात्रा को रोकने का काम भी बिहार के तत्कालीन मुख्यमंत्री और आरजेडी मुखिया लालू प्रसाद यादव ने किया था। लालू ने कसम खाई थी कि फांसी पर चढ़ जाएंगे, लेकिन सांप्रदायिक ताकतों से कभी हाथ नहीं मिलाएंगे। तेजस्वी भी सामाजिक सद्भाव को बनाए रखने की पिता की प्रतिज्ञा को आगे बढ़ाते दिख रहे हैं, जिसमें ज्यादातर आरजेडी नेता उनको फॉलो करते नजर आ रहे हैं। तो दोस्तों, इस खबर पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और हमारे चैनल the hindustan post को फॉलो और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।